PSL से जुड़ी latest news जानने के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइब करें और साथ साथ इस bell icon पर किलिक करें ताकि हर वीडियो की notification सबसे पहले मिले आपको नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल रोहित यादगरूपर दोस्तों आजगी इस वीडियो में मैं आपको PSL के refund से जुड़ी दो मैं तवपुन जानकारी के बारे में बताऊंगा जो आप सभी निवेशकों का जानना बहुत जुरूरी है सबसे पहले मैं आपको इमेल के बारे में बताऊंगा जो आप सभी संग्थनों के परदादिकारी, मेंबर, एजेंट और निवेशकों को करना बहुत जुरूरी है और इमेल में क्या लिखना है और किस किस को इमेल करनी है इसके बारे में आगे वीडियो में बताऊंगा और दूसरी जानकारी, इनसाफ की आवाज नाम से एक संस्ता जो आप सभी के पैसों के लिए किस तरह से संगर्स कर रही है उस संस्ता के बारे में भी आपको कुछ जानकारी दूँगा तो दोस्तों वीडियो को लाइक तक दुरूर देखना और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सस्क्राइब करें साथी साथ बैल आइकन पर किलिक करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकसन आपको मिले सबसे पहले वैसे तो हम अपने PSL की रिफंड की समस्या के समयदान के लिए कई तरह से संगर्श कर चुके हैं कभी सडकों पर दर्णा देकर कभी सेबी को ग्यापन देकर तो कभी पड़ानमंत्री के आवास का गिराव करकर तरह तरह के प्रोग्राम करके हम अपने पैसों के लिए संगर्श कर रहे हैं और इन दिनों ट्विटर पर अपने हैस्टेक को ट्रेड करवा के अपने PSL की समस्या को नेताओं तक पुचाने की प्रियतन कर रहे हैं परन्तु जब तक ट्विटर का हैस्टेग ट्रेड करेगा तब ही हम ट्विटर के अभ्यान में काम्याब हो सकते हैं लेकिन हमारे पास एक साधन और है इमेल जिसके द्वारा हम अपनी समस्या को सरकार के सामने रख सकते हैं इमेल को आप सभी संग्ठनों के पदादिकारी, मेंबर, एजेंट और निवेसको को करना बहुत जरूरी है आप इमेल के द्वारा भी अपनी PSL के समस्या को परदानमंतरी, सेबी, सुप्रीम कोट, राष्टपती, विपक्स के नेतां तक पहुँचा सकते हैं आपको क्या मेल करना है, और क्या मेल में मैटर लिखना है, और कौन-कौन सी मेल आइडी है, उन सभी की जानकारी आपको वीडियो के द्वारा बताऊंगा, इन मेल आइडी के द्वारा आप अपनी बात रख पाएंगे, और उनका जवाब भी आपको मिलेगा मैं आप सभी सातियों से request करूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सिंख्या में mail करें और अपनी समस्या का समादान पाए अब आपको क्या mail करनी है और क्या mail ID है इसके बारे में बता देता हूँ सबसे पहले आप वीडियो के description box में जाएंगे आपको निचे एक link मिलेगा इस link पर जैसे ही आप क्लिक करोगे ये आपको chrome browser में लेके जाएगा chrome browser open होने के बाद आपको एक letter pad दिखाई देगा इस letter pad को भी आप download कर लेए download करने के बाद आपको निचे जिस mail ID पर आपको mail करनी है उन सभी mail ID के office के नाम दिखाई देंगे जैसे राष्टपती, सुप्रीम कोर्ट, सेबी, नरेंदर मोदी, PMO, राहुल गांदी इन सब के नाम आपको उपर दिखाई देंगे इसके बाद आप इसको उपर करेंगे निचे आपको वो mail ID दिखाई देगी जिस पर आपको अपना matter mail करना है इसके बाद आपको इन mail ID पर click करना है और इनको निचे ले जाके इसको select कर लेना है इन सभी mail ID को select करने के बाद आप इनकी copy कर ले इन mail ID को कोपी करने के बाद आपको अपने Gmail अकाउंट में जाना होगा Gmail ID पे जाने के बाद आपको इस तरह से Gmail आपका अकाउंट दिखाई देगा यहां आपको निचे Compose का एक option दिखाई दे रहा है इस पर आप किलिक करोगे तो आपके सामने Compose का box ओपन हो जाएगा यहां आपको From में आपकी email ID दिखाई दे रही है जिस email ID से आपको mail करनी है इसके निचे आपको To का box दिखाई दे रहा है इसके सामने आपको इस तरह सा arrow का निशान दिखाई दे रहा है इस पर आप किलिक करोगे तो आपको CC और BCC का box ओपन हो जाएगा इन box में आपको क्या लिखना है और इन box का क्या मैता हो है इसके बारे में भी आपको बताऊँगा सबसे पहले आपको निचे आपको Compose mail का एक box दिखाई दे रहा है इस box में आप किलिक करके जो mail ID कोपी गी थी उन mail ID को पेस्ट कर लेंगे mail ID को पेस्ट करने के बाद सबसे उपर आपको दो mail ID दिखाई दे रही है इन mail ID को एक एक सेलक्ट करने के बाद आपको इसको CC के box में पेस्ट करना है पहले इसको select किया फिर इसको cut किया और इसको cut करने के बाद cc के box पे जाके click किया click करने के बाद आपके सामने इस तरह का interface आजाएगा इस पे आप click कर दोगे इसके बाद आप दूसरी email id पर जाके select करोगे उसको cut करोगे कट करने के बाद इसको भी CC के बॉक्स में सलेक्ट करके पेस्ट कर दोगे उसमें भी आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा इस पर आप किलिक कर दोगे ये दोनों mail ID भारत के राष्ट पती की है और ये mail ID CC में क्यों पेस्ट किया है इसके बारे में आगे बताऊंगा पेस्ट करने के बाद नीचे जो आपको mail ID दिखाई दे रही है उनको एक एक सलेक्ट करके 2 के बॉक्स में पेस्ट करना है फिर दूसरी mail id को select करना है इसको cut करना है और इसको to के box पे click कर देना है box के click करने के बाद आपको इस तरह ऐसा option दिखाई देगा इस पे आप click कर दोगे फिर दूसरी mail id पे आपको select करना है उसको cut करना है और उसको cut करने के बाद यहाँ paste करोगे आपके सामने इस तरह एक box दिखाई देगा उस पे click कर देना है इस तरह से आप सभी mail ID को एक एक select करके 2 के box पे paste कर दे आपने उपर जो mail ID CC के box में select की है CC का मतलब है carbon copy अगर आप इस mail ID की carbon copy किसी को बेजना चाते हैं तो CC में वो mail ID लिखके उनको वो उस mail ID की carbon copy send कर सकते हैं इस CC में जो आपने mail ID लिखी है वो राष्टपती की mail ID है अब आप इन mail ID की copy राष्टपती को भी बेज सकते हैं और जो आपने 2 के box में mail ID लिखी है उन सब को भी मालूम हो जाएगा कि इसकी carbon copy भी राष्टपती को send की हुई है अगर इस CC में आप अपने mail ID लिखना चाते हैं तो भी लिख सकते हैं इसकी carbon copy भी आपको mail ID लिखे द्वारा आपको मिल जाएगी इसके निचे आपको एक box दिखाई दे रहा है इसका मतलब है बलाइंडर कारबन कोपी इसको आप mail ID लिखना चाते हैं तो लिख सकते हैं अगर इसको खाली छोड़ना चाते हैं तो खाली भी छोड़ सकते हैं अब आपको निचे एक subject का box दिखाई दे रहा है इस box में आप एक line में जो headline बनाना चाते हैं आपने matter की वो बना सकते हैं हिंदिय अ इंगलिस जो भी आप लिखना चाते हैं उसमें आप अपनी headline बना कर लिख सकते हैं जैसे मैं लिख रहा हूँ PSL के दिफंड में से भी कर रहे है निवेसको को परेशान इस तरह से आप जो भी headline बनाना चाते हैं वो बना सकते हैं इसके बाद आपको निचे compose mail का box दिखाई दे रहा है इसमें आप जो भी आपको समस्या है PSL से समंदित, refund से समंदित जो भी समस्या है आप हिंदी या इंगलिस जिसमें भी लिखना चाते हैं लिख सकते हैं जैसे 21 या 22 का मुद्द उठाना चाते हो या आपको refund मिलने में देरी हो रही है या आपकी घर बनाने में कोई problem है या पढ़ाई के लिए पैसों की जूट है सादी के लिए पैसों की जूट है इस तरह की जो भी आपको समस्या है हिंदिय और इंगलिस जिसमें भी आप लिखना चाते हैं लिख सकते हैं मैटर लिखने के बाद आप अपना phone number नाम और किस रजज़ से आप है वो जरूर लिखें अब आपको उपर एक attach का option दिखाई दे रहा है इस पर आप किलिक करोगे तो ये आप अपनी gallery में आ जाएंगे और यहां से आप वो letter pad अप्लोड कर सकते हैं इस letter pad पे भी PSL से समंदित समस्याओं के बारे में लिखा गया है इसको भी आप attach करके send कर सकते हैं अब आप इस letter pad को attach करोगे और इस mail ID को send कर दोगे तो इस तरह से आप mail ID के द्वारा देश के पदानमंतरी, गर्यमंतरी, वित्यमंतरी तक अपनी समस्या को पहुचा सकते हैं अगर आपने CC में आपकी अपनी mail ID लिखी है तो आपको भी उस mail ID की एक कारवन कॉपी मिल जाए ही उस पर आप क्लिक करके आप देख सकते हैं कि आपका मैतर सही से send हुआ है या नहीं हुआ है इस तरह से आप सभी संग्ठनों के पदादिकारियों और एजेंटों को mail करना जरूरी है अब आप जान गए होंगे कि किस तरह से आपको mail करनी है अब आपको इनसाब की आवाज संस्ता के बारे में जानकारी दे देता हूँ कि किस तरह से या संस्ता संगर्श करके आप निवेशकों के हिट के लिए कार्या कर रही है जैसा कि आप सभी निवेशक जानते हैं कि PSL की बहुत सी प्रोपर्टी भारत के अलग लग राज्यों के अनेकों सेरों में है और उन सभी प्रोपर्टीों को से बी ने अटेच किया हुआ है लेकिन कुछ प्रोपर्टी ऐसी भी है जो निर्मल सिंग भंगू या उनकी फैमली के नाम से नहीं है उन्हें वो property किसी और के नाम से की हुई है लेकिन वो property PSL की ही है तो ऐसी property को से भी attach नहीं कर पाई है इन सभी PSL की property को इनसाब की आवाद जनस्ता पता करके उन property को RM Loda से attach करवाने में बहुत सयोग कर रही है जैसा आपको स्क्रीन पर एक लेटर पैड भी दिखाई दे रहा है यह लेटर पैड पंजाबी में है मैं आपको हिंदी में पढ़के बता देता हूँ कि इसमें क्या लिखा हुआ है यह इनसाब की आवाद जो पंजाब सरकार से रेजिस्टर संस्ता है इस संस्ता के परधान म पहिंदर पाल सिंग दानगड जी है और जनरल सेकेटरी रजवन्त बाला इस लेटर पैड में लिखा हुआ है विंती है कि सरहदी कॉम्पलेक्स में पियेशल की जायदाद है जो की आरेम लोडा कमेटी से अटैच नहीं हो रही है और इस प्रपर्टी को बेचने का हक सुप इसे बेचने की कोशिश कर रही है जबकि ही इसका हक अमरित सर के निवेशको का ही है इस सरकारी जमीन को बिकवा कर आप अमरित सर के लोगों का पैसा दिलाने में सयोग करें और आप से विंती है कि इस जायदाद को अभी तक आरेम लोडा कमेटी के अलावा कोई और नहीं अगर आपके जिले में भी पेसिल की कोई प्रोपर्टी है और उसे कोई खुद्गुद करने में लग रहा है तो उसकी शिकायत आप अपने जिले के मैजिस्ट्रेट या तैसिलदार से करवा करें। और उस प्रोपर्टी को बेचने में रोक लगाने में सयोग करें जिससे हमें प्येसल का पैसा मिलने में पूरी बन्तत मिलेगी। इस तरह से ये इनसाब की आवाज संस्ता PSL की प्रोपर्टी का पता लगवा कर उसको RM लोडा से अटेच करवा रही है जिससे आप निवेशको का पैसा जल्दी से जल्दी मिल सके तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही इस वीडियो में आपको इमेल से समन्दी जानकारी देनी थी अगर अब भी आपको कोई प्रोब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करके पूछ सकते हैं आपके हर कमेंट का जवाब दिया जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और जादा से जादा मेल करवाने में सयोग करें अगर आप मेरे यूटूब चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सस्क्राइब करें साथी साथ बैल आइकन पर किलिक करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिक्शन आपको मिले सबसे पहले घर पर रहें सुरक्षित रहें जैहिंद